बांगलादेश अब dirty tactics पे उतराया है भारत को pressurize करने के लिए बांगलादेश का जो central bank है जिसको की बांगलादेश bank भी कहा जाता है उसके जो नए chief है जो की शेख हसीना की सरकार के गिरने के बाद जिनको न्युक्त किया गया है उन्होंने शेख हसीना के उपर आरोप लगा की चोरी करी है आप लोग यहां पर देख सकते हैं दोस्तों यह खबर जो है सामने आई है financial times newspaper में बांगलादेश central banker accuses tycoons of robbing banks of 17 billion dollar with the help of spy agency बल्कि इतना ही नहीं इन्होंने यहां पर इस पूरे के पूरे मामले में help तक मांग ली है from the governments of UK बल्कि अब यह USA और even UAE के पास भी पहुन चुके हैं और even Singapore के पास भी पहुन चुके हैं कहते हुए कि हम चाहते हैं कि आप पता करिए कि exactly जो यह पैसा है यह basically कहां गया है इसी के बारे में दोस्तों हम लोग बातचीत करने वाले हैं कि exactly यहाँ पर क्या-क्या आरोप हैं जो की लगाए गए हैं इंडिया का angle क कैसे इसके बीच में इन्होंने introduce किया है and also समझेंगे कि आखिरकार ये वाली जो नई तरकीब है ये बांगलादेश के द्वारा क्यूं इस्तिमाल करी जा रही है आए शुरू करते हैं मेरे साथ मेरा नाम है अनिरुद यदि आप लोग हमें follow करना चाहते हैं हमारे lectures के updates को प्राप्त करना चाहते हैं तो यहाँ पर दिये गए telegram channels के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए दिवाली के उपलक्ष मियान Academy एक बहुती शानदार offer लेकर आई है जिसमें कि हम लोगों ने हमारे सभी centers में हमने जो GS courses हैं उनके prices क कम करते हुए केवल 59,999 पर ला दिया है हमारे जो centers हैं वो नई दिल्ली के करोलबाग नई दिल्ली के मुखरजी नगर एबं उत्तर प्रदेश के प्रयागराज और बिहार की राजधानी पटना में आ चुके हैं सभी centers में GS courses के साथ साथ आपको CSAT, SA Writing Classes, Current Affairs Coverage और Test Series जैसी से करवाएं भी available करवाएं जा रही है, फिर भी कोई doubt है, कोई भी query है, आप लोग या तो नीचे दिये गए phone numbers पर phone कर सकते हैं या फिर अगर आप इन शहरों में रहते हैं तो हमारे centers को visit भी कर सकते हैं, free study material, unacademy magazine, UPSC syllabus यसी चीज़ों को पाने के लिए हमारी नई आपको download कर सकते हैं, इसका link भी description box में नीचे दिया गया है, all right, directly coming to the point, basically बांगलादेश का जो central bank है, जिसको हम लोग बांगलादेश bank बोलते हैं, उसके जो नए chief है, वो recently appoint किये गए हैं, ये वाले जो नए chief है, आपको बता दूँ, इनकी photo आप यहाँ पे देख सकते हैं, इनका नाम ह है, एहसान, मनसूर, और ये पहले IMF में काम किया करते थे, इनको recently बांगलादेश के central bank का मुखी बनाया गया है, इन्होंने कहा है कि शेक हसीना की, जब यहाँ पर regime चल रही थी, तो उन्होंने दो तरह के लोगों के साथ, एक तो बांगलादेश में जो बड़े बड़े व सपोर्ट कर रहे थे, उनकी मदद से इन्होंने basically 17 billion dollars का पैसा है, जो की basically बांगलादेश के banking sector से चुरा लिया है, इन्होंने यहाँ पर कहा है कि जब ये शेक हसीना बांगलादेश को छोड़ करके भाग रही थी, तो उस time पर भी ये सारी की सारी जो इनको पैसे में इनकी ज basically इस पैसे को ये बांगलादेश से बाहर कर पाई है, और इन्होंने बलकी exactly बताया भी है कि दो तरीके हैं, जिस तरीके से इन्होंने एक तो बहुत सारे जो लोकल वैपारी थे, उनको बहुत पैसा बनवाया है, और खुद के लिए दूसरे देशों में पैसा जमा किया है, वो कैसे किया है, पहला तरीका तो ये कि जो लोकल वैपारी थे, मतलब कि जो बांगलादेशी जो डिमेस्टिक बिजनसमैन थे, उनको इन्होंने जान बूच के बड़े बड़े लेवल पे लोन्स दिलवाए हैं, इन्होंने लोन्स उनको रेक्वार्मेंट नहीं थी, और इन्होंने ये तक कहा है कि एक समय ऐसा आ चुका था कि बांगलादेश में जो बड़े बड़े वैपारी, जो बड़े बड़े बिजनसमैन हैं, वो बैंकों में जाकर के खुद ही अपने आपको लोन्स दे रहे थे, और कोई इसको लेकर आडिट नहीं कर रहा था, और दू खसीना इस पैसे को संभाल रही थी, this is where the point of India comes in, because हम सभी जानते हैं दोस्तों कि South Asia में बांगलादेश और भारत का जो वैपार है, ये बहुत बड़े लेवल पे चलता था, बांगलादेश भारी मात्रा में इंडिया से सामान मंगवाता था और यहीं पर इन्होंने एक तर industrial conglomerate है बांगलादेश में, आपने शायद नाम भी सुन रखा होगा, S-Alum Group, जैसे हमारे भारत में Reliance Industries का बहुत बड़ा conglomerate है, वैसे ही वहाँ पर एक industrial conglomerate S-Alum का है, इन्होंने कहा है कि ये वाला जो group है, जो 10 billion dollar का रकम है, वो तो केवल इसी grouping के द्वारा siphon off किया और ये जो grouping है, ये हर दिन अपने आपको ही loans अलग अलग बैंकों से दिये जा रही थी, and in fact बांगलादेश की जो government है, जो current interim government है, उन्होंने S-Alum Group के उपर बहुत जादा शिकंजा कस भी लिया है, इन्होंने बहुत सारी बैंकों में irregularities को पेश किया, इन्होंने कहा कि ये स family members है, इनके उपर travel ban भी बांगलादेशी interim government के द्वारा impose कर दिया गया है, जो S-Alum Group है, उन्होंने इस चीज़ को लेकर legally reply किया है, कि इन चीज़ों में कोई भी सच्चाई नहीं है, और उन्होंने तो बलकि ये भी कहा है, कि जो interim government है, ये जान बूज के S-Alum Group को target कर रही है और दूसरे businessman को target कर रही है, बलकि इन्होंने ये कहा कि जो बांगलादेश की interim government है, ये due process को भी follow नहीं कर रही, जो कि ये अलग-लग businessman को इस तरीके से target कर रही है, नौ ये पूरी की पूरी बात surprising बन जाती है, for two major reasons, दोस्तों ये जो आरोप लगाए गए है, ये बांगलाद देश की armed forces के पास जाकर के inquiry करी गई, उनसे पूछा गया, तो उन्होंने किसी प्रकार का comment नहीं दिया, दूसरी बात, अगर इतने बड़े level पे financial irregularity चल रही थी देश में, इस चीज़ का evidence अभी तक कभी भी इस चीज़ का जिकर तक सामने नहीं आया था, इसके पहले भी ज ये खसीना ने तो बहुत पैसा चोरी किया है, और बहुत सारे businessmen को भी उन्होंने help करी है, ये सारा का सारा पैसा या तो उनके पास गया है, या ये country के बाहर चला गया है, बलकि अब बांगलादेश जो है, हम सभी जानते हैं current government को कौन support करता है, तो बांगलादेश अब foreign help क demand कर रहा है, USA, UK के पास जा पहुंचा है, इवन यहां तक की Muhammad Yunus ने जो UK के high commission है, उनसे भी मुलाकात करी है, कहा है कि हमें UK की help चाहिए, so that हम लोग इस लापता पैसे का पता लगा सकें कि exactly ये पैसा जो है, वो कहां जा चुका है, बलकि वो इतना जादा इस चीज को अपनी power का गलत इस्तिमाल कर रहे हैं, कि उन्होंने एक तरीके से ultimatum दे दिया है, उन्होंने बोला है कि जितने भी banks में ये सब गड़बड़ी हुई है, वहां पर हम लोग audit करेंगे और इस पूरे के पूरे मामले को domestically और international court of law के अंदर भी लेकर जाने वाले हैं, now what I understand from all this is, कि basically बांगलादेश जो है वो भारत के ऊपर शेख हसीना की extradition के लिए pressure बनाने की कोशिश कर रही है, आज से दोस्तों एक हफता दस दिन पहले की बात है, बांगलादेशी ट्रिब्यूनल ने शेख हसीना के खिलाफ arrest warrant को इशू किया था, और हम सभी जानते हैं कि इंडिया और बांगलादेश के बीच में extradition treaty को sign किया हुआ है, लेकिन बांगलादेश यहाँ पर pressure इस तरीके से बनाने की कोशिश कर रहा है कि अगर कहीं न कहीं ये प्रूव हो जाता है कि शेख हसीना के द्वारा कोई financial offense किया गया था, तो उस case में भारत मजबूर हो जाएगा शेख ह हसीना जी को extradite करने के लिए, आप लोगे यहाँ पे देखिए, ये दोनों देशों के बीच में जो treaty sign हुई है, इसमें दो-तिन conditions है, पहली बात तो ये कि जो भी अपराद किया गया है, उसकी सजा कम से कम एक साल की होनी चाहिए, दूसरी बात जो भी अपराद किया गया है दोनों countries में punishable होना चाहिए, और तीसरी बात, अगर वो financial offense है, तो उस case में आपको extradite करना ही पड़ेगा, और अब जो ये नई तरकीब बनाई जा रही है, कि शेख हसीना ने पैसा चुरी किया था, ये इसलिए बनाई जा रही है, so that भारत जो है, वो मजबूर हो जाए, औ और शेख हसीना को वापिस बांगलादेश भेजना ही पड़े, देखते हैं आगे क्या होता है, लेकिन आपकी इस पूरी चीज़ को लेकर क्या राए है, हमें definitely बताएं comment section में, thank you so much for listening, stay tuned.